आज तीज के नहा खाए के दिन पहला निवाला मैंने अपने पति के हाथ खाया। वो भी है ना भगवान ने कैसे मंजूर किया, आइए मैं आपको वीडियो में बताती हूँ। तो सुबह सुबह अंश को स्कूल भेजने के बाद मैं ना बेडशीट चेंज करने लगी, क्योंकि आज हम लोग का है ना तीज का नहा खाए चालू हो गया है। तो सबसे पहले मैंने है ना बेडशीट चेंज किया, क्योंकि मेरी मम्मी है ना शुरू से बोलती है कि पूजा पाठ के दिन है ना बेडशीट चेंज कर लिया करो, क्योंकि इंसान कैसा बॉडी लेके कैस, किस, कैसे बैठता है बेड पे, शुभ नहीं होता है। उसके बाद मैं आज नहा कर सूट पहन ली जो मिला, और सिंदूर उंदूर लगा के पति देव का नाश्ता वास्ता बना के नहा के मैं ना जैसे बिंदी उंदी लगाई रही थी, तब तक पति देव चिल्लाने लगे, आ जाओ आ जाओ, मुझे ऑफिस जाना है, लेट हो रहा है। तो मैं जल्दी जल्दी उनको दरवाजे के पास छोड़कर और फिर चली आई अंदर। अंदर आके मैंने नाश्ते में सेव किया। आज मुझे नाश्ता खाने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था, पता नहीं मुझे क्या हो गया था गाइस। तो आज है ना हम लोग क्या है ना बिना लहसुन प्याज का खाना खाते हैं और नहा कर खाना बनाते हैं। मतलब नहा कर बोले तो बाल वाल धो कर अच्छे से शुद्ध से खाना बनाते हैं, लहसुन प्याज नहीं डालते। तो आज मैं ये फूड ब्लॉगिंग नहीं कर रही हूँ, बस नॉर्मल ही ब्लॉगिंग बना रही हूँ, जिसमें मैंने परवल का भुजिया भूजा, सरसों तेल डाल दिया और हरा मिर्चा और मेथी का फोड़न दे के हल्दी नमक डाल के परवल को पतला पतला काट दिया था। उसके बाद लाल लाल भुजिया भूज रही हूँ। नॉर्मल अरहर दाल और मूंग दाल बनाया है, जिसमें मैं छौंका दे रही हूँ, जीरा, राई, कड़ी पत्ता, मिर्चा का छौंका दे रही हूँ, जिससे है ना खाने में टेस्ट आ जाएगा। गाइस आज मुझे ज़्यादा खाना बनाने का मन नहीं कर रहा था, पता नहीं मुझे क्या हो रहा था, मन कर रहा था कि थोड़ा आराम कर लूँ, लेकिन है ना खाना तो बनाना ही था। उसके बाद जैसे ही मैं खाना बना रही थी, देखिए मेरा परवल का भुजिया लाल लाल भुजा रहा है। उसके बाद है ना अभी अभी चलते हैं ना इसका तैयारी करने, पकौड़ी का तैयारी करने। आज मैं बिना लहसुन का पकौड़ी बनाऊंगी। तो मैंने दो चम्मच बड़ा वाला चम्मच से भर भर के चावल का आटा ले लिया। चावल के आटा को अच्छे से चाल लूँगी, उसमें थोड़ा सा है ना दो चम्मच छोटा वाला चम्मच से बेसन ले लूँगी। चावल के आटा से हमारा ना क्रिस्पी बनता है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, हल्दी, मिर्चा पाउडर और काली मिर्च का पाउडर डाल दूँगी। आप और दिन है ना इसमें लहसुन भी डाल सकते हैं, लेकिन आज हम लोग बिना लहसुन का बना रहे हैं। ये बड़ा बड़ा मिर्च मेरे हस्बैंड सुबह में ख़रीद कर लाए थे कि आज पकौड़ी बनाना, क्योंकि वो जान गए थे कि आज व्रत है तो पकौड़ी बनेगा ही। हमारे बिहार में पकौड़ी खाते ही खाते ही है, तो हमारी मम्मी तो खाती थी। तो इसमें मैंने अदरक और मिर्चा कूट रही हूँ पकौड़ी में डालने के लिए, जिससे ना टेस्ट आ जाएगा। अदरक मिर्चा से लहसुन रहता है तो लहसुन भी कूटना चाहिए, लेकिन आज हम लोग को लहसुन नहीं खाना है। और पानी डाल के है ना मिक्सचर तैयार कर लूँगी, बैटर, जिसमें है ना मैं पकौड़ी बनाऊँगी। तो मुझे ज़्यादा आज ताम झाम करने का मन नहीं था गाइस, क्योंकि है ना इसमें बहुत सारा पकौड़ी बनाते हैं, जैसे कद्दू का पकौड़ी बनाते हैं, गोभी का पकौड़ी बना सकते हैं, केला का पकौड़ी, बहुत डिफरेंट। लेकिन हम लोग खाने वाले बहुत मतलब सिर्फ़ मैं और मेरे हस्बैंड है, अंश तो खाता भी नहीं है पकौड़ी, वो आलू का पकौड़ी खाता है। तो मेरा भुजिया है ना, भुजा गया, दाल चावल भुजिया भूजी रही थी, तब तक अंश आ गया। अंश आते आते स्कूल से बहुत ढेर सारी बातें करता है। कह रहा था कि मम्मा है ना, हमारे स्कूल में आज पाँच सितंबर के दिन भंडारा चल रहा था तो उसमें मैंने खा लिया है पूरी सब्ज़ी तो मैं है ना नहीं खाऊंगा। और सुनिए वो क्या बोल रहा था कि मम्मा तो वही है ना बोल रहा था मैं नहीं खाऊंगा, लेकिन है ना मैंने वो, मैंने पूछा कितना पूड़ी खाया तो उसने बोला एक, और वो वैसे भी टिफ़िन उफिन फिनिश करके आता नहीं है। फिर भी मैं जैसे ही पकौड़ी छान के मुझे बहुत भूख लगा था, क्योंकि मैं सुबह से सिर्फ़ सेब ही खाई थी गाइस और बाकी कुछ भी नहीं खाई थी। जैसे ही मैंने पकौड़ी छान कर अंश का प्लेट लगाया, अपना प्लेट लगाया तब तक देखिए क्या होता है, मुझे ना बहुत ज़्यादा शर्म आ गया। मैं अभी अंश का प्लेट लगा रही तो मैंने दाल चावल डाल दिया है उसके प्लेट में, वो है ना पकौड़ी नहीं खाएगा तो मैंने दाल चावल सब्ज़ी डाल दिया। वो बोल रहा है कि जब तक आप आलू का पकौड़ी नहीं बनाओगे ना तो मैं नहीं खाऊंगा। तो मैं है ना अपने लिए थोड़ा सा पकौड़ी छान कर और बैठी ही थी खाने, बैठी ही थी खाने तो हम बहुत सौभाग्य से खाना मिलता है व्रत के दिन। तो मैं मैं है ना प्रणाम करके खा ही रही थी, अभी निवाला डाला भी नहीं था मुंह में, तब तक भगवान को कुछ और मंजूर था। तब तक हमारे पति देव सामने खड़े थे, अंश आया था, दरवाज़ा खुला हुआ था, तो इन्होंने बोला कि लाओ हम लोग दोनों एक में खाते, पहले हम दोनों एक में खाते थे और इन्होंने पहला निवाला मुझे खिलाया गाइस। तो मैं जल्दी जल्दी गई, इनके लिए पकौड़ी छाने लगी, क्योंकि वो पकौड़ी अपने लिए ही बस छाना था। तो इन्होंने पहला निवाला अपने हाथ से खिलाया। तो गाइस इससे शुभ काम क्या हो सकता है, अगर हस्बैंड का व्रत हो, हरितालिका व्रत, और भगवान को यही मंजूर हो। जैसे मैं खाने बैठी थी मुझे कोई आइडिया नहीं था, हस्बैंड आ गए अपने हाथ से मुझे खाना खिलाया। अंश के लिए मैंने आलू का पकौड़ा बीच बीच में उठ उठ के बना भी रही थी। अंश का आलू का पकौड़ा रेडी हो गया, अंश के डैडू और अंश ने खाया। के लिए हमारे में बकझक हो रही थी, ये बोल रहे थे एक ही मिर्च नहीं खाना, शेयर करना चाहिए, लड़ाई होती है हस्बैंड वाइफ में।